दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे राजिम में प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले राजिम पुन्नी मेला के बारे में। राजिम जो कि छत्तीसगढ़ के पवित्र त्रिवेणी संगम पर गरियाबंद जिले में स्थित है। छत्तीसगढ़ की पवित्र तीन नदियों का यहाँ संगम महानदी, पैरी और सोंढूर नदियों का है। राजिम का प्राचीन नाम देवपुर पद्मावतीपुरी बताया गया है। राजिम को छत्तीसगढ़ का प्रयाग भी कहा जाता है। साथ ही यह पंचकोशी यात्रा का केंद्र होने के कारण कमल क्षेत्र भी कहलाता है और यही संगम राजिम में प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले राजिम पुन्नी मेला का आयोजन स्थल भी है। राजिम पुन्नी मेला छत्तीसगढ़ का कुंभ कहलाता है और इसे भारत में पांचवें कुंभ की भी संज्ञा दी गई है। राजिम पुन्नी मेला की शुरुआत माघ पूर्णिमा से होकर महाशिवरात्रि तक चलती है, अर्थात फरवरी से मार्च माह तक चलती है और महाशिवरात्रि के दिन ही इस मेले का समापन होता है। समापन होने के कारण भक्तों की संख्या इस दिन सर्वाधिक होती है। यह मेला इस संगम के तट पर स्थित कुलेश्वर महादेव मंदिर के प्रांगण में संपन्न होता है। इस मेले में संपूर्ण भारत के साधु संतों, महामंडलेश्वरों, नागा साधुओं, अखाड़ा साधुओं, कबीर पंथ के मुनिगण, शिव भक्तों सहित असंख्य श्रद्धालुओं एवं पर्यटकों की भीड़ एकत्रित होती है। महाशिवरात्रि के दिन राजिम पुन्नी स्नान का भी आयोजन होता है। प्रातः काल में श्रद्धालुओं द्वारा इस पवित्र संगम पर डुबकी लगाई जाती है। तत्पश्चात कुलेश्वर महादेव, राजीव लोचन मंदिर, सोमेश्वर महादेव मंदिर में भगवान के दर्शन किए जाते हैं। राजिम में आयोजित होने वाले इस देश के महान संत शिरोमणि शंकराचार्य व हिंदू धर्म के विशिष्ट संवाहकों की आगमन से यह क्षेत्र और भी अधिक प्रतिष्ठित हो गया है। यह मेला न केवल धार्मिक दृष्टि से ही महत्वपूर्ण है, बल्कि मेले में मनोरंजन हेतु लगने वाले बहुत से प्रतिष्ठान, मिठाइयों की दुकानें, सज्जा के सामान, बच्चों के खेल खिलौने आदि मेले की आर्थिक प्रतिष्ठा को बढ़ाते हैं। वैसे तो छत्तीसगढ़ में तीन जगहों पर पूर्णिमा से महाशिवरात्रि तक चलने वाले मेले का आयोजन होता है, राजीव सिरपुर और शिवरीनारायण। परंतु राजिम में लगने वाले मेले की वैभव तो अनोखी है, जिसे यहाँ पर आकर ही महसूस कर सकते हैं। राजिम पहुंच मार्ग की अगर बात करें तो यह रायपुर से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर है। नेशनल हाईवे 130 सी पर स्थित है। आशा करता हूँ ये जानकारी आप सभी को समझ में आई होगी। इसी तरह की रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं शेयर करें। धन्यवाद।